तो फ्रेंड्स, इस दिवाली इस रेसिपी को आप ज़रूर बनाएं। हेलो फ्रेंड्स, एक नई रेसिपी के साथ चूल्हा चौका रेसिपी चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, दिवाली आ चुकी है और घर में मेहमान भी अब आएंगे, तो मेहमानों के लिए कुछ स्पेशल बनाना ही होगा। तो आज की ये मेरी स्पेशल रेसिपी लास्ट तक ज़रूर देखें, ये बहुत ही दिवाली स्पेशल होने वाली है। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आज की ये हमारी जो रेसिपी है जिसका नाम है आटे की खोआ दूध रसमलाई। आज हम आटे से खोए वाली दूध रसमलाई बनाएंगे। तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। आटे की रसमलाई बनाने के लिए फ्रेंड्स, ये मैंने सारी तैयारियां कर ली है। ये देख सकते हैं आप, ये 1 लीटर फुल क्रीम दूध है जिसे सुखाकर हम खोआ बनाएंगे। और ये लगभग 500 ग्राम गेहूं का आटा है। और ये आटे को गूँथने के लिए देसी घी, ये है suger powder, चीनी पिसी हुई चीनी है ये, और ये है milk powder, पानी आटे को गूँथने के लिए और रसमलाई को garnish करने के लिए ये कुछ पिस्ता, बादाम, काजू कटे हुए, ये एक छोटा स्पून इलायची पाउडर और ये केसर saffron, और ये कुछ काजू के टुकड़े और ये कुछ मखाने के टुकड़े जिसका हम एक पाउडर बना लेंगे खोए रसमलाई को स्टफिंग करने के लिए। दूध को हम गैस पर रख लेंगे क्योंकि हम खोए की स्टफिंग वाली रसमलाई बना रहे हैं, तो दूध को सुखाकर हमें खोआ बना लेना है। इसलिए हम दूध को तब तक सुखाएंगे जब तक कि ये पूरी तरह से सूख ना जाए, खोआ ना बन जाए। जब तक दूध हमारी गाढ़ी हो रही है तब तक हम आटे का एक डो तैयार कर लेते हैं। आटे का डो बनाने के लिए फ्रेंड्स, ये 500 ग्राम गेहूं का आटा है, उसमें मैं 2 या 3 टेबल स्पून देसी घी ऐड कर लेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसका एक डो बना लेंगे। जैसे हम रोटी के लिए डो लगाते हैं उसी तरह से हम इस आटे का डो बनाएंगे। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसका एक डो बना लेते हैं। फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप लास्ट तक ज़रूर देखें, ये बहुत ही स्वादिष्ट और स्पेशल रसमलाई होने वाली है, इसलिए आप इसे ज़रूर देखें। तो मैं इसका एक डो बना लेती हूँ। ये आटे का डो हमारा तैयार है। इसे हम 10 से 15 मिनट रेस्ट होने के लिए रख देंगे। और इधर दूध भी हमारी गाढ़ी हो रही है, इसे हम बिल्कुल गाढ़ा खोए की तरह बना लेंगे। ये दूध हमारी गाढ़ी होनी शुरू हो गई है। इसे हम इस तरह से चारों तरफ से चलाते रहेंगे और जब तक ये दूध हमारी गाढ़ी हो रही है, मैं ये काजू और मखाने का एक पाउडर बना लूँगी। ये दूध हमारी आधी गाढ़ी हो चुकी है। अब ये जो मैंने काजू और मखाने का पाउडर तैयार किया है, इसे हम इसमें ऐड कर देंगे। और अब दूध और इस काजू और मखाने के पाउडर को साथ में मिक्स करेंगे। और साथ ही हम इसमें ये पिसी हुई चीनी 4 टेबल स्पून ऐड कर देंगे। और अब इसे गैस का फ्लेम मीडियम रख के चलाते रहेंगे और इसे अभी और गाढ़ा करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये दूध हमारी गाढ़ी हो रही है। इसे अभी हम और गाढ़ा करेंगे। जैसे हम पेड़े बनाने के लिए करते हैं, ठीक उसी तरह इसे हम गाढ़ा करेंगे। ये 1 लीटर दूध का इस्तेमाल फ्रेंड्स मैंने स्टफिंग के लिए, खोए की स्टफिंग के लिए की है। और ये 1 लीटर दूध का, ये भी फुल क्रीम दूध है और इसका इस्तेमाल हम अपनी बनी हुई रसमलाई को डुबोने के लिए करेंगे और इसका इस्तेमाल हम इस खोए को बनाने के बाद करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मखाना, काजू और दूध का ये गाढ़ा पेस्ट हमारा तैयार है। ये देख सकते हैं आप इस तरह से। अब मैं गैस का फ्लेम बंद कर दूंगी और इसे ठंडा होने देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये दूध, मखाना और काजू की स्टफिंग हमारी ठंडी हो गई है और ये ठंडी होने के बाद बिल्कुल इस तरह से हो जाएगी, ये आप देख सकते हैं। अब मैं इसमें थोड़ी सी इलायची पाउडर ऐड करूँगी और ये milk powder जो हम लिए थे उसे भी इसमें ऐड कर देंगे। और अब इसे हाथों से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये मैं अच्छी तरह से मिक्स कर ली हूँ और ये स्टफिंग हमारी बिल्कुल तैयार है। अब मैं इसे आटे में फिल करूँगी। ये आटा भी हमारा तैयार है, बिल्कुल सॉफ्ट। फ्रेंड्स, इस स्टफिंग को आटे में फिल करने से पहले सबसे पहले हम ये कढ़ाई मैं ले ली हूँ जिसमें मैंने दूध का खोआ तैयार किया था, मैं वही कढ़ाई ले रही हूँ। इसमें मैं ये फुल क्रीम 1 लीटर दूध को गैस पर स्लो फ्लेम करके रख दूँगी, क्योंकि रसमलाई को डुबोने के लिए हमें गाढ़ी दूध की ज़रूरत पड़ेगी। और जब तक मैं आटे को स्टफिंग करूँगी और जब तक दूध भी हमारी गाढ़ी हो जाएगी। स्टफिंग को फिल करने से पहले फ्रेंड्स हम इसकी छोटी छोटी लोई कर लेंगे। जितनी साइज़ की हम रोटी की लोई करते हैं उससे थोड़ी छोटी रखेंगे, ज़्यादा बड़ी लोई नहीं करेंगे। ये लोई मैं तैयार कर ली हूँ। अब मैं इसकी स्टफिंग करूँगी। थोड़ा सा आटा इस तरह से लगाऊंगी, ज़्यादा नहीं।
और इसे इस तरह से जैसे हम लिट्टी की या कचौड़ी की फिलिंग करते हैं ठीक उसी तरह से करेंगे। और ये खोए की जो हमारी स्टफिंग है इसे इसके अंदर फिल करेंगे। फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप ट्राई ज़रूर करना, यह बहुत ही मज़ेदार और स्पेशल लगेगी आपको खाने में। एक बार खाओगे तो आप बार बार खाओगे। और इसके मुंह को इस तरह से कर लेंगे, हाथों से इस तरह से इसे हल्का ऐसे हाथों से दबा देंगे। इसे ना ज़्यादा मोटा रखेंगे और ना ही ज़्यादा पतला करेंगे, बस इस तरह से रखेंगे। ये देखिए, और इसी तरह से सारी लोइयों को मैं फिल कर लूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, ये आटे की स्टफिंग हमारी तैयार है, ये आप देख सकते हैं। और ये दूसरी तरफ गैस पे जो दूध मैं रखी थी ये भी थोड़ी गर्म हो चुकी है। अब मैं इसमें ये स्टफिंग जो मैं तैयार की हूँ एक एक करके दूध में डाल देंगे इस तरह से। ये सारी लोइयों को मैं दूध में डाल दी हूँ और इसे अंदर दूध में पूरी तरह से डुबो देंगे। और साथ ही में इसके साथ ये पिसी हुई चीनी है, 3 टेबल स्पून चीनी हम अंदाज से डालेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि स्टफिंग भी हमारी मीठी थी इसलिए दूध को हम ज़्यादा मीठा नहीं करेंगे। और ये पिसी हुई चीनी को भी इसमें ऐड कर देंगे। और ये इलायची पाउडर और साथ में ये बादाम, काजू और पिस्ते को जो मैंने काट लिया था इसे भी ऐड इसमें कर देंगे। और दूध को हम जब तक गाढ़ा करेंगे, जब तक ये गाढ़ा थोड़ा गाढ़ा ना हो जाए, जब तक हम इसे पकाएंगे। हमारे साथ में दूध भी हमारा गाढ़ा हो जाएगा और ये आटे की जो रसमलाई हम बनाने वाले हैं ये भी दूध में सॉफ्ट हो जाएगी। और गैस का फ्लेम हम स्लो रख। ये देखिए फ्रेंड्स, ये दूध हमारी थोड़ी थोड़ी गाढ़ी होने लगी है। इसे अभी हम और गाढ़ा करेंगे। इस रेसिपी को बनाने में फ्रेंड्स कम से कम 1.5 घंटे का समय लगेगा, पर ये रेसिपी बनाने में जितना वक्त लगेगा खाने में उतनी ही मज़ेदार लगेगी। इसे अभी हम और थोड़ा गाढ़ा करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये दूध हमारी अच्छी तरह से गाढ़ी हो रही है। अब मैं इसमें केसर ऐड करूँगी, saffron। केसर से बहुत ही सुंदर रंग आएगा। और मैं इसमें थोड़ा कंडेंस मिल्क भी ऐड करूँगी। आप चाहे तो कंडेंस मिल्क को स्किप कर सकते हैं। कंडेंस मिल्क ऐड करने के बाद इसे अच्छे से चला लेंगे।
और अभी थोड़ी देर और इस दूध को गाढ़ा करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये दूध हमारी बिल्कुल गाढ़ी हो चुकी है। और अब मैं गैस का फ्लेम बंद कर दूंगी और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। उसके बाद मैं इसे सर्व करूंगी। तो इसे हम थोड़ा ठंडा होने देते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये आटे की खोआ रसमलाई हमारी बनकर तैयार है और ये ठंडी भी हो चुकी है। अब मैं इसे आपको सर्व करके दिखाती हूँ। फ्रेंड्स, इस दूध और ये हमारी आटे की स्टफिंग को दोनों को बनाने में लगभग आधे घंटे का वक्त लगा है, तब जाके ये इतनी गाढ़ी हुई है और इतनी मज़ेदार हुई है देखने में। आप देख सकते हैं ये हमारी आटे की खोआ रसमलाई रेडी है। अब मैं इसे ऊपर से काजू, पिस्ता और बादाम से इस तरह से गार्निश कर लूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी आटे की खोआ दूध रसमलाई देखने में कितनी अच्छी लग रही है। अगर ये देखने में इतनी अच्छी है तो ये खाने में भी बहुत मज़ेदार होगी। मैं आपको एक कट करके इस तरह से दिखाती हूँ। ये देखिए, इसके अंदर की जो खोआ की स्टफिंग है ये इन दोनों को बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट बनाती है। आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस दिवाली इस रेसिपी को आप ज़रूर बनाएं और घर आए मेहमानों को ये आटे की खोआ दूध रसमलाई ज़रूर खिलाएं। ये बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी खाने में। तो फ्रेंड्स, आप सब वीडियो तो देखते हैं पर लाइक और सब्सक्राइब करना लगता है मुझे भूल जाते हैं। तो ये रेसिपी आप सभी को कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताएं। नहीं भी अच्छी लगी तो भी कमेंट्स में बताएं और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और आने वाली नई रेसिपी के लिए बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स एंड आप सभी को हैप्पी दिवाली, शुभ दीपावली।